Hello and welcome to all of you. स्वागत है आपका मेरे YouTube channel Vivek Kumar YouTube channel पर पर मेरी मेरे चैनल पर सुबह नौ बजे आपको डेली वीडियो मिलेगी। आप आइए और वीडियो देखिए देखिए और अपनी नॉलेज को इम्प्रूव कीजिए। आज हम एक बात करने वाले हैं बहुत ही बहुत ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट पे जो कि अभी हुई है Panjshir Valley afghanistan से। देखिए, afghanistan के पूर्व उपराष्ट्रपति अमरुल्ला सालेह और वर्तमान खुद को क्लेम करने वाले राष्ट्रपति अमरुल्ला सालेह जो क्लेम करते हैं कि afghanistan के संविधान के अनुसार अगर राष्ट्रपति उपलब्ध नहीं है तो ऑटोमेटिकली उपराष्ट्रपति ही राष्ट्रपति हो जाता है, तो मैं afghanistan का राष्ट्रपति हूँ, जो ये क्लेम कर रहे हैं। उन्होंने Panjshir Valley में बैठे हुए एक चिट्ठी लिखी है यूनाइटेड नेशन को। वो Panjshir Valley में क्यों है ये मैं आपको आगे बताता हूँ। एक चिट्ठी लिखी है यूनाइटेड नेशन को और उसमें लिखा गया है कि यहाँ पर Panjshir Valley में एक बहुत बड़े genocide की तैयारी हो रही है, यहाँ पर बहुत लोगों को मारे जाने की प्लानिंग हो रही है, बंदूक के दम पर हो सकता है यहाँ पर हज़ारों लाखों लोगों का कत्ल कर दिया जाए, तो आपको इसको रोकना होगा। उन्होंने लिखा है कि ये जो यहाँ पर कत्लेआम हो करने की तैयारियाँ हो रही हैं, इसमें केवल Taliban का हाथ नहीं है, इसमें Pakistan का हाथ है और Al-Queda और यहाँ पर और आतंकवादी संगठन है, सभी यहाँ पर मिल करके यहाँ पर एक genocide करने की कोशिश कर रहे हैं Panjshir Valley में। Panjshir Valley में आपको बता दूँ, Panjshir Valley एक ऐसा अकेला स्टेट बचा है afghanistan में जो कि अभी तक Taliban के कंट्रोल में नहीं आया है। Taliban ने बहुत बार अफवाहें फैलाई हैं कि हमने तो ये कंट्रोल में कर लिया है, लेकिन वहाँ से तुरंत स्टेटमेंट आती है Panjshir Valley के लोगों से कि हमने 500 आतंकवादी मार दिए हैं, Taliban के 600 आतंकवादी मार दिए हैं। तो बहुत ही ब्रेव लोग हैं और बहुत ही ज़्यादा डट कर लड़ने वाले लोग हैं। इतना सब कुछ वो तब कर रहे हैं जबकि उनके Taliban के पास अमेरिकन वेपन है, अमेरिकन हमवीज़ हैं। अगर आप वहाँ पर हैंड ग्रेनेड भी फेंकते हैं तो हमवीज़ में बैठे हुए आतंकवादियों को कुछ नहीं होता। अमेरिकन एम फोर राइफल लेकर के वो वहाँ पर शूट डाउन कर रहे हैं, तब भी यहाँ पर पंजशीर के जो लोग हैं वो रजिस्ट कर रहे हैं और Taliban के आतंकवादियों को मार रहे हैं। तो आप सोच सकते हैं कितना बहादुरी का काम कर रहे हैं। अमरुल्ला सालेह ने यहाँ पर लिखा है अपने पत्र में कि Taliban जिन हथियारों का यूज़ कर रहा है हमारे लोगों के खिलाफ Panjshir Valley में, वो सब अमेरिकन मेड हथियार हैं। तो अमेरिका की यहाँ पर जिम्मेदारी बनती है कि हमको यहाँ पर सपोर्ट प्रोवाइड करें और हम Taliban के साथ यहाँ पर लड़ना चाहते हैं। तो यहाँ पर देखिए अभी होने वाला क्या है, यूनाइटेड नेशन यहाँ पर और यूएस यूके ये जो सब कंट्रीज़ हैं, ये यहाँ जहाँ तक मुझे लगता है ये सब क्या करने वाली हैं, इस लेटर को करने वाली है इग्नोर, कोई भी यहाँ पर ध्यान नहीं देने वाला है। ताजिकिस्तान ने अपनी तरफ से सपोर्ट दिखाया है Panjshir Valley में, कुछ फूड सप्लाईज और कुछ वेपन्स वहाँ पे ड्रॉप किए हैं, क्योंकि Taliban ने Panjshir Valley में जाने वाले सभी रास्ते बंद कर दिए हैं, तो वहाँ पर वो चाहते हैं कि फूड की कमी हो जाए, ये लोग भूख से मर जाएँ। तो ताजिकिस्तान ने कुछ फूड सप्लाईज और कुछ वेपन्स वहाँ पर एयर ड्रॉप ज़रूर किए हैं, लेकिन उनसे बहुत ज़्यादा मिलिट्रीली हेल्प नहीं होने वाली है, Taliban की मिलिट्री बहुत ज़्यादा शक्तिशाली नहीं है। और यहाँ पर अमरुल्ला सालेह यहाँ पर जो मेन है, यहाँ पर Pakistan को ब्लेम कर रहे हैं क्योंकि Pakistan यहाँ पर मेन जिम्मेदार है। क्योंकि यहाँ पर हुआ क्या है, जो Pakistan की जो इंटेलिजेंस एजेंसी है आईएसआई, उसके जो चीफ है फैज हमीद, वो अभी गए हैं रिसेंटली afghanistan में। तो वहाँ पर वो दो चीज़ें मोस्ट करने के लिए गए हैं, दोनों चीज़ें मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पर जो Pakistan के जो आर्मी चीफ हैं जनरल कमर जावेद बाजवा, उन्होंने ब्रिटिश राजदूत को बोला है कि यहाँ पर जो फैज हमीद है वो Taliban की सरकार गठन में हेल्प करने के लिए अभी afghanistan में गए हैं। ये Pakistan आर्मी के चीफ ने ब्रिटिश एनवॉय को बोला है। देखिए हो क्या रहा है यहाँ पर, जो Taliban में जो सॉरी afghanistan में जो Taliban ने टेक ओवर किया है वो 31 अगस्त को या 1 तारीख को सरकार बनाने वाले थे, लेकिन आज 6 तारीख हो गई है और वो सरकार यहाँ पर नहीं बना पा रहे हैं। तो क्यों नहीं वो बना पा रहे हैं? देखिए इसके यहाँ पर रीज़न है पावर। पावर स्ट्रगल बहुत चल रहा है यहाँ पर। आपने शुरू में सुना होगा जब यहाँ पर Taliban ने टेक ओवर किया था कि अब्दुल घनी बिरादर यहाँ पर बनेंगे afghanistan के नए प्रेसिडेंट Taliban की तरफ से। लेकिन यहाँ पर Pakistan क्या चाहता है? Pakistan यहाँ पर चाहता है एक Taliban का ही एक सपोर्टिव यहाँ पर एक दूसरा एक आतंकवादी संगठन है जिसका नाम है Haqqani network. Haqqani network के बारे में मेरे ख्याल से आपने यहाँ पर बहुत बार सुन ही लिया होगा, न्यूज़पेपर में पढ़ ही लिया होगा, फिर भी मैं थोड़ा सा आपको अब इसके बारे में बता देता हूँ। Haqqani network के पास चार हज़ार से लेकर के पंद्रह हज़ार तक की यहाँ पर आतंकवादी हैं जिनका एक्चुअल नंबर किसी को पता नहीं है। और ये इसका नाम Haqqani network क्यों है मैं आपको बता देता हूँ। Pakistan में एक मदरसा है दारुल उलूम हक्कानिया, आप ध्यान से सुनिएगा, दारुल उलूम हक्कानिया। तो ये इस मदरसे से जो लोग पढ़ते हैं वो लोग यहाँ पर बनते हैं बड़े आतंकवादी। वो बड़े आतंकवादी Pakistan में, afghanistan में और वेस्टर्न कंट्रीज में कहीं भी जाकर के इस मदरसे से पढ़े हुए लोग बड़े-बड़े आतंकवादी बनते हैं। तो वेस्टर्न जो मीडिया है इस मदरसे को बोलता है कि ये यूनिवर्सिटी ऑफ जिहाद है, यूनिवर्सिटी ऑफ टेररिस्ट है, यहाँ से जो भी लोग पढ़ते हैं वो बड़े-बड़े आतंकवादी बनते हैं। तो ये जो Haqqani network है इसी मदरसे से पढ़े हुए लोगों ने ये आतंकवादी संगठन बनाया था, जिसमें आज चार हज़ार से लेकर पंद्रह हज़ार तक आतंकवादी भर्ती है जो इनकी तरफ से लड़ते हैं। तो देखिए अभी क्या हो रहा है, Pakistan यहाँ पर ये चाहता है कि ये जो Haqqani network है जो Taliban में प्रेसिडेंट बनने वाला है वो Haqqani network का बन जाए, ना कि बरादर बिरादर ना बने यहाँ पर, और Haqqani network की तरफ से प्रेसिडेंट बन जाए। और अगर ये नहीं होता है तो यहाँ पर मोस्ट प्रोबेबली क्या हो, जितने भी सारे मंत्रालय हैं उनमें जो ज़्यादातर लोग होंगे वो Haqqani network के होने चाहिए, जिससे कि क्योंकि Haqqani network जुड़ा हुआ है Pakistan से, ये दारुल उलूम हक्कानिया Pakistan में है, सब लोग यहीं से पढ़ के जाते हैं आतंकवादी बनने के लिए। तो ये जो है अगर Haqqani network का afghanistan में पावर में आ जाएगा तो फिर Pakistan जो चाहे उनसे करवा सकता है, जम्मू कश्मीर में आतंकवादी हमले करवा सकता है और भारत की जो इन्वेस्टमेंट है, भारत ने जो उधर पोर्ट्स वगैरह बनाए हैं वो सब इन्वेस्टमेंट डुबा सकता है। तो Pakistan का यहाँ पर ये बहुत ज़्यादा यहाँ पर इनका इंटरेस्ट डेवलप हो रहा है। ये चाहते हैं कि afghanistan में जो Taliban सरकार बना रहा है उसमें Haqqani network के लोग लीड रोल में रहें। दूसरा, और यहाँ पर एक इशू ये भी आता है कि अगर Haqqani network के लोग यहाँ पर ज़्यादा पावर में आ जाते हैं तो जहाँ afghanistan के जो और लोग हैं, जो Taliban के और लोग हैं, क्या वो इनको एक्सेप्ट करेंगे, क्या वो सरकार चल पाएगी या गिरेगी? ये बहुत बड़ा क्वेश्चन हो जाता है। अब ये तो हुई एक बात जिसके लिए फैज़ हमीद गए हैं afghanistan. अब दूसरी बात, दूसरी बात मैं आपको बता देता हूँ। देखिए यहाँ पर क्या है, पंजशीर फैज़ हमीद चाहते हैं कि जो आखिरी जो स्टेट है Panjshir afghanistan में, वो जल्दी से जल्दी वहाँ पर जो विरोध चल रहा है उसको ख़त्म कर दें। तो यहाँ पर देखिए हो क्या रहा है, ये अपने साथ बहुत सारे सोल्जर्स लेके आए हैं Pakistan से, जिनको एयर ड्रॉप किया गया है Panjshir की सीमाओं के आसपास। बहुत सारे सोल्जर्स को यहाँ पर एयर ड्रॉप किया गया है। Taliban के आतंकवादी यहाँ पर खड़े हुए हैं, Al-Queda के आतंकवादी यहाँ पर खड़े हुए हैं, तो उनको सपोर्ट करने के लिए बहुत सारी Pakistan आर्मी को ये अपने साथ में लेकर के आए हैं। इसके पीछे इनका रीज़न यही है कि जो यहाँ पर Panjshir में जो रेजिस्टेंस है इसको जल्दी से जल्दी ख़त्म किया जाए। अगर ये रेजिस्टेंस ज़्यादा चलता है तो ऐसा ना हो कि कहीं यूएस इंडिया कोई इनकी सपोर्ट में आ जाए और फिर यहाँ पर ये Taliban को ये टक्कर देना शुरू कर दें, क्योंकि Panjshir Valley मैं आपको बता देता हूँ आज तक भी इतिहास में Taliban के कंट्रोल में नहीं आया है। जब पहले भी 2001-2 में जब Taliban ने afghanistan पे कब्जा किया था तो Panjshir Valley और आसपास के कम से कम 10 स्टेट, अ, इनके Panjshir Valley के लोगों के ही कब्जे में थे। ऐसा पहली बार हुआ है कि आसपास के सभी स्टेट तो Taliban के कब्जे में आ गए, लेकिन जो Panjshir है, Panjshir जो स्टेट है वहाँ पर क्या है, अभी भी Taliban कब्जा नहीं कर पाया है। हिस्टोरिकली इतिहास में कभी भी Panjshir में Taliban का रूल नहीं रहा है। तो अभी यहाँ पर ये लोग यही चाहते हैं कि हम यहाँ पर जल्दी से जल्दी इस रेजिस्टेंस को ख़त्म कर दें और यहाँ पर अपना Taliban का राज स्थापित कर लें। इसके लिए तैयारियाँ बहुत यहाँ पर कर रहे हैं ये लोग। ये लोग यहाँ पर कभी कई बहुत बार जा चुके हैं और क्लेम भी किया है कि हमने, अ, यहाँ पर कब्जा कर लिया, लेकिन Panjshir के लोग बहुत ब्रेव हैं, आतंकवादियों को मार रहे हैं। लेकिन अब जो इनकी तैयारियां हैं, Pakistan ने अपनी सेना भेज दी है, Al-Queda है और अब सभी जो आतंकवादी संगठन है जो मिलकर के यहाँ पर हमला करने की कोशिश कर रहे हैं, तो ये एक बहुत बड़ा यहाँ पर एक मानवता के ऊपर बहुत बड़ा प्रहार होगा। अगर यहाँ पर genocide होता है, अमेरिका जो हथियार छोड़ के गया है एम फोर राइफल, अगर उन एम फोर राइफल्स से Panjshir के लोगों की हत्या होती है तो बहुत बड़ी शर्मिंदगी की बात है। जो बाइडन ने जो पाप किया है यहाँ पर, उसके लिए ये मानवता मतलब दिस इज़ नॉट गुड, मतलब जो भी यहाँ पर मिस्टेक्स हुई हैं तो यहाँ पर ऐसा नहीं होना चाहिए। हमको यहाँ पर कुछ ना कुछ रेजिस्टेंस शो करना होगा, Panjshir Valley के लोगों को बचाना होगा, क्योंकि आप निहत्थे लोगों को ऐसे ही नहीं मार सकते। और मैं आपको एक बात बताना चाहूँ, आप मुझे एक बात बताइए कि यूएन genocide प्रिवेंशन डे कब मनाया जाता है? अगर आप नहीं जानते हैं तो मैं आपको बता बता देता हूँ, नाइन्थ दिसंबर को मनाया जाता है यूएन genocide प्रिवेंशन डे। तो इसमें क्या होता है, जो लोग यहाँ पर genocide में मारे गए हैं, जैसे हिटलर ने बहुत सारे लोगों को मार दिया था, उन लोगों की याद में ये दिन मनाया जाता है। और यहाँ पर एक स, एक शपथ ग्रहण होता है कि भविष्य में हम ये नहीं होने देंगे। तो अभी देखिए क्या हो रहा है, यहाँ पर genocide की तैयारियाँ चल रही हैं afghanistan में, लेकिन यूनाइटेड नेशन यहाँ पर चुप बैठा हुआ है। तो आप मुझे कमेंट करके बताइए कि क्या यूनाइटेड नेशन आज की आज की तारीख में रेलिवेंट रह गया है, क्या यूनाइटेड नेशन की इंपॉर्टेंस इस दुनिया में बची है, या फिर आप ये मुझे ये, ये बोलना चाहते हैं कि अब टाइम आ गया है यूनाइटेड नेशन में रिफॉर्म्स करने चाहिए। भारत है, जापान है, जो बोल रहे हैं कि हमको परमानेंट अस्थायी सदस्यता यूनाइटेड नेशन में चाहिए, वो हमको देनी चाहिए, या फिर यहाँ पर यूनाइटेड नेशन को अब एक्टिव होते हुए अपने जो ब्लू हेलमेट्स जो सोल्जर हैं, जिसमें सभी देशों से सोल्जर्स आते हैं, इंडिया से, चाइना से, रशिया से, अमेरिका से, मेजर सबसे ज़्यादा सोल्जर यहाँ पर इंडियन ही होते हैं, क्या ब्लू हेलमेट सोल्जर्स को यहाँ पर Panjshir Valley में उतार देना चाहिए और इस genocide को हज़ारों लाखों लोगों को यहाँ पर मरने से बचाना चाहिए? तो बताइएगा मुझे कमेंट करके आपके क्या विचार हैं। अगर आप मुझे आपके कमेंट अच्छे लगते हैं तो मैं उनको हार्ट दे दूंगा। और thanks for watching video. Next video आप किस टॉपिक पे देखना चाहेंगे मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। Till then thank you very much, bye bye.